सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेस बेल आइकॉन फॉर लिटेस्ट कार और टेक्नोलोजी अपडेट्स असलाम अलेकॉम और वेलकम टु टु टेक्टिप्स एक्सपर्ट आज की वीडियो में जिन दो कास का पारिजन करने जा रहे हैं वह है वेगनार वी-एक्स-ईल और कल्टस वी-एक्स-ईल और इंडेफ्ट कारेंगे जैसा कि लास्ट वी कमेंट सेक्शन में एक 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 विवर कि कमपैजन वीडियो बहुत ही कम मिलेगी तो आज हम 19 डिफरेंसिस की बात करेंगे कि इन दोनों कास में 19 कौन से ऐसे डिफरेंसिस हैं और वीडियो के एंड पे मैं आपको बताऊंगा कि किन-कन फीचर्स की बेस पे आपको वेगनार वी-एक्स-ईल चूज करने चाहिए और किन-कन फीचर्स की बेस पे आपको कुल्टस वी-एक्स-ईल चूज करने चाहिए वीडियो के आपको कमपैरिजन टेबल मेलेगा और फीचर्स की लिस्ट मेलेगी अगर आपकी प्रियर्टी वह फीचर है तो आप वेगनार वी-एक्स-ईल चूज करें और अगर आपकी प्रिर्टी चेंज है तो अब कल्टस VXR चूज कर सकते हैं नौ लेट स्टार दे वीडियो, वेगनर VXL कम्सित प्राइस टाइग आप 11,14,000 रूपीज वेरास कल्टस VXR कम्सित प्राइस टाइग आप 12,50,000 रूपीज इन दोनों काइज की जो प्राइस ए वो हमें सैम मिलती है क्योंकि इंस्टेंट डिलिवरी केस में वेगनर VXL पर आउण है वो अल्मॉस्ट फॉल्मॉस्ट मॉर्ण प्राइस वो अल्मॉस्ट सैम ही है वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताते चलेंगे इस चैनल पे आपको वीडियो की सेरीज मिलेगी जिसमें एक काथ के डिफरेंट वेरियंट को आपस में कंपेर किया गया है इसके इलावा आपकमिंग काहत की वीडियो भी आपको इस चैनल पे मिलेंगी सो सब्सक्राइब दे चैनल और वीडियो वीडियो के पहले फेज में मैं आपको वह फीचर बताऊंगा जिनकी बेस पे कल्टस VXR बीट करेगी वेगन और VXL को और सेकंड फेज में मैं आपको वह फीचर बताऊंगा जिनकी बेस पे वेगन और VXL बीट करेगी कल्टस VXR को नव लेट स्टाट द वीडियो डिफिनस नमर वन इस आफ विट्थ वेगन और विट्थ इस 1475 mm वेराज कल्टस विट्थ इस 1600 mm सो इस तरह कल्टस वीडियो ज्यादा स्पेशिस है और रेर सीज पे तीन पेसंजर जो है वह वह इजिली अडिजस्ट हो सकते हैं जहां तक पावर विंडोस की बात करें तो वेगन और VXL में आपको जस्ट फ्रंट टू विंडोस जो हैं वह वह पावर मिलेंगी लेकिन कल्टस VXR पे आपको चारों विंडोस जो हैं वह पावर मिलती है इसके इलावा boot luggage capacity की अगर बात की जाए तो wagon R में boot luggage की capacity है वो 180 liters मिलती है जबके कल्टस VXR में आपको 254 liters की boot luggage capacity मिलती है तो इस तरह जो trunk capacity है वो comparatively कल्टस में ज्यादा है Now let's talk about wheel size wagon R VXL में आपको 13 inch का wheel मिलता है जबके कल्टस में 14 inch का wheel pre-install आता है Difference number 5 is of steering adjustment wagon R VXL में आपको steering adjustment नहीं मिलती है जबके कल्टस VXR में आपको steering adjustment मिल जाती है Now let's talk about the internally adjustable side mirrors wagon R VXL में आपको internally adjustable side mirrors नहीं मिलते हैं जबके कल्टस VXR में आप side mirrors को internally adjust भी का सकते हैं जैसा कि आपको screen पे नजर आ रहा है Let's discuss the gear knob position wagon R VXL में जो gear knob की position है वो इतनी compatible नहीं है जैसा कि आपको कल्टस VXR में मिलती है कल्टस VXR में gear knob की जो position है वो driver comfort को मदे नजर रखके बनाई गई है Now let's talk about the road grip and behaviors on turns wagon R में आपको 145-80-R13 का टायर मिलता है जबके कल्टस VXR में आपको 165-65-R14 का pre-install टायर मिलता है So इस सरह कल्टस VXR की जो road grip है और behavior on turns है वो wagon R से काफी अच्छा मिल जाता है Defense No.9 is of exterior design wagon R का जो exterior का design है वो हमें normal मिलता है जबके कल्टस VXR का जो exterior design है वो हमें aerodynamic मिलता है which helps in fuel saving जहां तक fuel consumption की बात की जाए तो दोनों गाड़ियों में same engine होने की वज़ा से दोनों गाड़ियों की fuel consumption almost same मिलती है लेकिन तीन reasons ऐसी है जिनकी base पे कल्टस VXR की जो fuel economy है वो हमें काफी बेतर मिल दी है wagon R VXL से number one is of weight wagon R VXL का जो weight है वो 835 kg मिलता है जबके कल्टस VXR का weight 785 kg मिलता है wagon R VXL में convention fuel injection technique यूज की गई है जबके कल्टस VXR में multipoint fuel injection technique यूज की गई है और इसके ज़ाबा कल्टस VXR का aerodynamic design होने की वज़ा से भी इसका जो fuel economy काफी बितर मिलती है difference number 11 is of entertainment system wagon R VXL में जो हमें entertainment system मिलता है उसमें Bluetooth audio और Bluetooth काल की functionality नहीं मिलती जबके कल्टस VXR में हमें Bluetooth audio और Bluetooth काल की functionality भी मिल जाती है now let's talk about the fuel average display on instrument cluster wagon R VXL में आपको fuel average display नहीं मिलता जबके कल्टस VXR में fuel average जो है वो instrument cluster display हो रही होती है difference number 13 is of high mount rear brake lamps wagon R VXL में आपको high mount rear brake lamp pre-install नहीं मिलते जबके कल्टस VXR में आपको high mount rear brake lamp pre-install मिल जाते है यह तो वो features थे जिनकी base पे कल्टस VXR wagon R VXL को beat करती है now let's discuss those features जिनकी base पे wagon R VXL beat करेगी कल्टस VXR को difference number 14 is of ground clearance wagon R VXL की ground clearance 170 mm है जबके कल्टस VXR की ground clearance 145 mm मिलती है so इस तरह wagon R VXL की ground clearance है वो हमें काफी अच्छी मिलती है जो के speed breaker के मामले में काफी helpful है difference number 15 is of body color door handles wagon R VXL में आपको body color door handles मिलते हैं जबके कल्टस VXR में आपको black color के door handles मिलते हैं difference number 16 is of body color side mirrors wagon R VXL में आपको body color side mirrors मिलते हैं जबके कल्टस VXR में आपको black color के side mirrors मिलते हैं so इन दोनों problem को अगर करने के लिए अगर आप कल्टस VXR में जबके क्रिफाइड gray color चूज करेंगे तो black color इतना prominent नदर नहीं आएगा जहां तक 12V की interior accessory socket की बात की जाएं तो wagon R VXL में आपको 12V की interior accessory socket मिल जाती हैं जबके कल्टस VXR में आपको 12V की interior accessory socket नहीं मिलती हैं जहां तक spare parts के availability और price की बात की जाएं Now you can see the whole comparison chart यह वो features एंजिन की base पे कल्टस VXR बीट करती हैं wagon R VXL को इन features में width, power windows, boot luggage capacity, wheel size, steering adjustment, internal adjustable side mirrors, gearbox position, road grips, exterior design, fuel economy, bluetooth call and bluetooth audio function और fuel average display शामिल हैं और अभी आप वो features देख रहे हैं जिन की base पे wagon R VXL बीट करती हैं कल्टस VXR को उनमें ground clearance, body color door handles, body color side mirrors, 12 volt interior accessory socket और अबसे जो main 2 parts हैं जिनकी base पे wagon R VXL बीट करती है कल्टस VXR तो spare parts के availability और उनकी price है और उसके लावा wagon R VXL की resale value है So what about my recommendation? I would definitely like to recommend you guys Kultus VXR लेकिन अगर priority की बात की जाए और अगर किसी की priority spare parts के availability और उनकी price और retail value है तो वो wagon R VXL चूज कर सकते हैं यह दि आज की video उमीदा आज की video आपको पसंद आए होगी, please subscribe to the channel and also watch other uploaded videos, thank you जाए होगी, please subscribe to the channel and see you